जब आप शॉपिंग करते हैं ऑनलाइन किसी भी साइट से, फ्लिपकार्ट, अमेज़न किसी भी साइट से आप जब शॉपिंग करते हैं तो आप क्या करते हैं, payment करते हैं अपने यूपीआई के थ्रू या फिर net banking, debit card, credit card से या फिर कैश ऑन डिलीवरी आप ऑर्डर करते हैं। लेकिन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कैसे जब भी आप शॉपिंग करते हैं तो आप दूसरे के account से payment कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप इसका कोई भी गलत इस्तेमाल ना करें। ये मैं सिर्फ आप सभी को बता रहा हूँ यहाँ पर जो कि नॉलेज पर्पज़ से इसका कोई भी गलत आप इस्तेमाल ना करें। नमस्कार, मैं Suraj कुमार और आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। जैसे आप किसी भी एप्लीकेशन से शॉपिंग करते हैं साइट से, जैसे हम यहाँ पे फ्लिपकार्ट को ओपन करते हैं, जैसे फ्लिप यहाँ पर फ्लिपकार्ट मैंने ओपन कर लिया और ये जो mobile हमें ख़रीदना है या फिर आप अगर कुछ भी जो है प्रोडक्ट आप बाय कर रहे हैं, ख़रीद रहे हैं किसी भी साइट से, जैसे आप यहाँ पे बाय now पे क्लिक करेंगे और जैसे आप बाय now पे क्लिक करने के बाद जब नेक्स्ट पे आप यहाँ से जो भी आपका एड्रेस वगैरह वो आप चेक करते हैं, फिर आप कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं और जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं यहाँ पर जो स्टेप थ्री है payment, यहाँ पर जो मेथड है, यहाँ पर आपको काफ़ी सारा ऑप्शन मिलता है। जैसे आपका जो यूपीआई आपका लिंक होगा और यहाँ पर फ्लिपकार्ट यूपीआई आपको भी हो जाएगा और नीचे में एक आपको ऑप्शन मिलता है क्रेडिट डेबिट एटीएम कार्ड, फिर यहाँ पे ई एम आई वाला ऑप्शन आपको मिल जाता है। और यहाँ पे जैसे आप यहाँ पर सेवेड ऑप्शन में क्लिक करेंगे या फिर जब आप यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक कर यहाँ पर देखेंगे कि आपको एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर यूपीआई का। जैसे आप यूपीआई पे क्लिक करते हैं इस तरीके से जब आप क्लिक करेंगे तो आपका जो यहाँ पर जो यूपीआई आपको mobile नंबर से जो बैंक account लिंक होगा वो तो आपको यहाँ पर देखने को ही मिलता है, लेकिन उसके अलावा काफ़ी सारा आपको यहाँ पर ऑप्शन और भी मिल जाता है। जैसे आपके फ़ोन में जो जितने सारे एप्लीकेशंस हैं, और जैसे यहाँ पर हो गया आ, सुपर मनी हो गया, गूगल पे हो गया, पेटीएम हो गया, फ़ोन पे हो गया, और एक ऑप्शन नीचे में देखने को मिलेगा आपको, ध्यान से देखिएगा, ऐड न्यू, यहाँ पर ऐड न्यू UPI IDs करके। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जिसके भी आप account से payment करना चाहते हैं तो उनका क्या करना है, mobile नंबर आपको एंटर करना है। यहाँ पर आपको mobile नंबर एंटर करने के बाद at the rate Y B L यहाँ पर लिख देना है, या फिर जिसके भी आप account से payment करना चाहते हैं वो कौन सा यूपीआई कौन सा एप्लीकेशन यूज़ करता है उसका आपको यहाँ पर upi id जो है वो आपको एंटर करने के बाद वेरीफाई पर क्लिक करना है। और जैसे आप वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो account होल्डर्स नाम होगा वो आपको भी हो जाएगा। उसके बाद पे पर क्लिक करेंगे तो पे पर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, जिसका आपने mobile नंबर एंटर किया है उसके फ़ोन में जा कर के आपको नोटिफिकेशन, जैसे ये phonepe का upi id था तो phonepe का जो upi id है उसका phonepe को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप वहाँ पर क्लिक करने के बाद पे पर क्लिक करके आप upi पिन एंटर करेंगे तो यहाँ से payment जो है वो आपका सक्सेसफुली हो जाएगा। यानी कि आप इस तरीके से अगर आप फैमिली मेम्बर में किन्हीं के दूसरे के account से payment करना चाहते हैं, यूपीआई से payment करना चाहते हैं, अगर इस तरीके से आप जो है कर सकते हैं।